नमस्कार, hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, अगर आप भी hp lt TET जून 2023 का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो ये वाला वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो में हम 100 अति संभावित प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं। और इन प्रश्नों में आप देखेंगे कि जिस तरीके का आपका एलटी टेट जो है वो परीक्षा में पूछा जाता है, ठीक वैसे ही प्रश्न इसमें हमने रखने की कोशिश की है। तो अगर आप इस एग्ज़ाम को देने जा रहे हैं और आपको इस वीडियो से बहुत कुछ या थोड़ी बहुत भी जानकारी मिलती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर भी कीजिए ताकि हर एक विद्यार्थी जो है इसका लाभ उठा सके। इसमें हमने 100 प्रश्न रखे हैं। आइए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले जानते हैं आज का पहला प्रश्न क्या है। यहाँ पर रखा गया है देखिए कि नई कविता और अस्तित्ववाद के लेखक कौन हैं। पहली चीज़ तो याद रख लेना है कि ये एक आलोचनात्मक रचना है और इसके रचनाकार हैं रामविलास शर्मा। बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है रामविलास शर्मा। रामविलास शर्मा जो है किस प्रकार के आलोचक हैं ये भी आपको याद रख लेना है। तो रामविलास शर्मा जो हैं ये हैं आपके प्रगतिवादी यानी कि मार्क्सवादी समीक्षक। इसमें से नामवर सिंह भी मार्क्सवादी समीक्षक ही रहे हैं और शिवदान सिंह चौहान मार्क्सवादी समीक्षा में पहले नंबर पर आते हैं। तीसरे नंबर पर लक्ष्मीकांत वर्मा हैं। लक्ष्मीकांत वर्मा जो है ये नई कविता के जो समीक्षकों में एक माने जाते हैं। तो इन चारों नामों को आपको जरूर देखना है। यहाँ पर सिंपली ऐसा नहीं है कि इसका आंसर आपको आ गया कि लक्ष्मी रामविलास शर्मा है, वही है। चारों आंसर्स को आपने देखना है और इनसे भी आपको प्रश्न जो है वो पूछे जा सकते हैं। अगला प्रश्न है, अशोक के फूल निबंध संग्रह के लेखक कौन हैं? तो जो अशोक के फूल निबंध संग्रह देखना, ये है हजारी प्रसाद द्विवेदी का। और हजारी प्रसाद द्विवेदी जो हैं ये ललित निबंधकार रहे हैं। यहाँ पर चारों नाम जो हैं ये ललित निबंधकार की श्रेणी में आते हैं। इनके निबंधों को आपको एक बार जरूर देखना है, चाहे वो कुबेरनाथ राय हों, विद्यानिवास मिश्र हों या फिर रामवृक्ष बेनीपुरी हों। तो ये चारों हैं ललित निबंधकार। तो निबंध से रिलेटेड प्रश्न था दूसरा। तीसरा प्रश्न है, रबड़ छंद और केंचुआ छंद कहकर किसकी कविताओं की छंद योजना की आलोचना की गई है? तो ये प्रश्न भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है देखना कि जो रबड़ छंद और केंचुआ छंद कहकर किसकी कविताओं की छंद योजना की आलोचना की गई थी। तो ये थे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला से आपको ये याद रख लेना है कि हिंदी साहित्य जगत में अगर किसी साहित्यकार का सबसे ज़्यादा विरोध हुआ है तो ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ही थे। लेकिन विरोध के बावजूद इन्हें हम छायावाद का शलाका पुरुष भी कहते हैं। निराला को ओज, औदात्य और विद्रोह का कवि कहा जाता है और जो रामविलास शर्मा है उनके ये पसंदीदा कवि माने जाते हैं, जिन्होंने इनके ऊपर निराला की साहित्य साधना नामक एक आलोचनात्मक पुस्तक लिखी, जिस पर उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था। मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है देखना, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। इसके अलावा हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, हीरामन तोता पद्मावत में किसका प्रतीक है? पद्मावत एक प्रतीकात्मक महाकाव्य है। पहली चीज आपको ये याद रख लेना है कि प्रत्येक पात्र वहां पर किसी न किसी का पर्याय है या किसी का प्रतीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें जो हीरामन तोता है ये किसका प्रतीक है, तो ये था गुरु का प्रतीक।
इसके अलावा बाकी जो किस किस के प्रतीक हैं ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। देखना, शरीर का प्रतीक कौन सा है, बुद्धि का प्रतीक कौन सा है, हृदय का प्रतीक कौन सा है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। शुद्ध कविता की खोज किस लेखक की रचना है? तो ये भी एक समीक्षात्मक पुस्तक ही है। देखना, शुद्ध कविता की खोज, तो ये है रामधारी सिंह दिनकर, मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है ये भी। और जितने भी नाम यहाँ पर रखे हुए हैं, शंभुनाथ सिंह हो गया, नरेंद्र शर्मा हो गया, देवीशंकर अवस्थी हो गया, इन्हें भी आप साथ में देखें, इनकी आलोचनात्मक पुस्तकें भी काम की हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, गाए जाने वाले मुक्तकों को क्या कहा जाता है? तो जिन्हें हम गाते हैं उन्हें हम गेय मुक्तक काव्य कहते हैं। ठीक है, तो ये भी महत्वपूर्ण है देखना, गेय काव्य। गेय काव्यों की शुरुआत किससे हुई थी या गेय पद की शुरुआत हुई थी आपके जो सिद्ध रहे हैं उनसे। सिद्धों की संख्या कितनी थी? चौरासी थी। ये प्रश्न भी पूछा जाता है। सिद्धों में सबसे ऊंचा स्थान किसका था? लुईपा का था। सिद्धों में दार्शनिक कौन थे? वो आपके कणहप्पा थे। सिद्धों में सबसे पुराने कौन थे? वो सरोज वज्र या राहुल भद्र थे। ऐसे जो नाम हैं इन्हें भी आपको याद रखना पड़ेगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। इनमें से अष्टछाप का कवि कौन सा नहीं है? अष्टछाप से जरूर आपको प्रश्न पूछा जाता है। देखना, पुराने पेपर भी आप अगर आपने देखे होंगे तो वहां पर आपको डेफिनेटली जो है ऐसे क्वेश्चन जो है वो पूछे गए हुए हैं। तो यहाँ पर आपका जो अष्टछाप का कवि इसमें से नहीं है, यह है विकल्प नंबर बी जो ध्रुवदास हैं। तो ध्रुवदास जो है वो अष्टछाप के कवियों में नहीं आते। ध्रुवदास जो है ये कृष्ण काव्य के अंतर्गत आते हैं, लेकिन अष्टछापी कवियों में ये नहीं है। अगला प्रश्न हम देखते हैं, भूषण बिनु न बिराजही कविता बनिता मित, इसके आधार पर केशव किस प्रकार का कवि माना जाता है? तो इसके आधार पर हम केशव को मानते हैं, देखना ये अलंकारवादी कवि थे। और केशव ने अलंकार के लिए अपना जो मतलब किस किस का अनुकरण इन्होंने किया था, भामह, दंडी और उद्भट, इनका अनुसरण इन्होंने किया था। तो इसलिए हम केशव को अलंकारवादी भी मानते हैं। और कई बार ये पंक्ति भी पूछी जाती है कि ये पंक्ति किसकी है, तो आपको सिंपल याद रख लेना केशवदास की। और केशवदास को रीतिकाल का प्रवर्तक किस आधार पर माना जाता है, देखना इनको रचनाकार की समृद्धि के आधार पर रीतिकाल का प्रवर्तक माना जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जबकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने केशव को नहीं बल्कि चिंतामणि त्रिपाठी को क्या माना था, रीतिकाल का प्रवर्तक माना है। ठीक है, महत्वपूर्ण प्रश्न है देखना ये। अगला प्रश्न है, श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या आता है? तो प्रत्येक रसों के स्थायी भाव से रिलेटेड प्रश्न आपको डेफिनेटली पूछा जाता है, तो इसलिए यहाँ पर जो सही आंसर आपको हो जाएगा श्रृंगार रस का स्थायी भाव, वो आप सब लोग जानते हैं कि वो क्या है, आपका रति है। निर्वेद जो है वो शांत रस का है और शोक जो है वो करुण रस का है। ठीक है, इस तरीके से आपको ये याद रख लेना है। ठाकुर का कुआं कहानी के लेखक कौन है? तो जो ठाकुर का कुआं कहानी है देखना, ये प्रेमचंद की मोस्ट इंपॉर्टेंट कहानी है, बहुत ही महत्वपूर्ण कहानी है ये, जिसमें आप देखेंगे कि जो जातिगत समस्या पर आधारित कहानी है, गंगी और जोखू जो है इसके मुख्य पात्र हैं और साथ ही साथ ठाकुर भी, तो इनको भी याद रखिएगा, ये यहाँ से भी प्रश्न आपको जरूर पूछा जा सकता है। हरिशंकर परसाई, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है और जो व्यंग्य के लिए जाने जाते हैं। यशपाल की पर्दा कहानी मोस्ट इंपॉर्टेंट है देखना, मकरील इसकी और रही एक। जयशंकर प्रसाद की मधुआ हो गई, सालवती हो गई, गुंडा हो गई, पुरस्कार हो गई, एंड आकाशदीप कहानियाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट कहानियाँ हैं। इसके अलावा आपको प्रेमचंद की अन्य कहानियों के बारे में भी याद रख लेना है, चाहे वो सदगति हो, चाहे कजाकी हो, चाहे बूढ़ी काकी हो, या फिर पंच परमेश्वर, या फिर नमक का दरोगा, ईदगाह, सवा सेर गेहूं, ये सारी कहानियाँ किसकी हैं, इनकी हैं। और इसके अलावा बड़े भाई साहब और कफन, ये कहानियाँ भी इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नशा कहानी भी प्रेमचंद की ही कहानी रही है। तो इनकी मुख्य कहानियों को एक बार पढ़ के आपको जरूर जाना है पेपर में। इनमें से किस लेखक का संबंध हिमाचल प्रदेश से है? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखना यहाँ पर सारे ही जो हैं ये हिमाचल प्रदेश से हैं। और यहाँ पर आपको देखना है एस आर हरनोट, इनके बारे में जरूर आजकल पूछा जा रहा है, देखना लास्ट टाइम भी इनकी एक रचना पूछी गई थी, इस बार भी आप इनकी कहानियों को पढ़ के जो है वो जरूर जाएं, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न है देखना ये वाला भी। इसके अलावा और भी अगर कुछ हिमाचल प्रदेश के लेखक हैं तो उन्हें भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि कौन-कौन से जो हैं हिमाचल प्रदेश से रहे हैं। अगला प्रश्न है, दूसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष क्या था? तो पहला था, देखिए पहले का मतलब है सिर्फ तार सप्तक, तो तार सप्तक 1943 में, दूसरा सप्तक उन्नीस सौ इक्यावन में, तीसरा सप्तक उन्नीस सौ उनसठ और चौथा सप्तक उन्नीस सौ उन्यासी। जिस क्रम में ये लिखे गए हैं यहाँ पर बिल्कुल इसी क्रम में ही आपको तार सप्तकों का प्रकाशन याद रख लेना है। और तार सप्तकों का प्रकाशन कौन किसने किया था तो ये आपको याद रख लेना है। इसके संपादक जो थे वो थे सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। हीरानंद शास्त्री उनके पिता का नाम था, ये भी याद रखिएगा। देवरिया में अज्ञेय का जन्म हुआ था और उसने जो आपके ये जो तार सप्तक के कवि थे उसको इन्होंने राहों के अन्वेषी कहा था। और लेखकों के लिए उसने एक ट्रस्ट भी चलाया था, उसको भी याद रख लेना, वत्सल निधि इस नाम से, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, हाइकू कविता का संबंध मूलतः किस देश से माना जाता है? तो हाइकू जो है ये जापानी विधा है, तो इसलिए विकल्प नंबर सी इसका सही हो जाना चाहिए। और हाइकू में अज्ञेय ने ही लिखा है। हाइकू तीन पंक्तियों की जो कविता रहती है, रुबाइयां जो है वो चार में आएंगी और जो आपका सोनेट है वो चौदह पंक्तियों में आ जाती है। रुबाइयों के लिए हरिवंश राय बच्चन महत्वपूर्ण नाम है और सोनेट के लिए जो है त्रिलोचन शास्त्री का नाम मुख्य रूप से आपको याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं, इसके बाद कौन सा क्वेश्चन आता है देखना। इनमें से आता है मात्रा के आधार पर दोहा निम्नलिखित में से किस प्रकार का छंद है? तो दोहा जो है देखिए ये आपका मात्रिक छंद है। पहली चीज तो याद रख लेना है कि मात्रिक छंद मात्रा के आधार पर पूछा गया है। दूसरा आता है ये अर्धसम मात्रिक छंद है। पहली और तीसरी में आपकी कितनी मात्राएं होती हैं इसमें देखना, वो भी याद रख लेना है कि बराबर होगी तेरह और ग्यारह ग्यारह। तो इस तरीके से आप इसको याद रख रख सकते हैं कि दो दो जो इसके पंक्तियां हैं उसकी सेम रहती है, तीसरे और चौथे में अलग अलग रहती हैं, तो इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, अर्धसममात्रिक कहते हैं। दूसरे और चौथे, सॉरी, एक तीन दो चार ऐसे आता है ना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, सतपुड़ा के जंगल के रचनाकार का नाम क्या है? तो सतपुड़ा के जंगल बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है ये भी। ये हैं आपके जो दूसरा सप्तक के प्रसिद्ध लेखक रहे हैं, देखना भवानी प्रसाद मिश्र, इनकी आती है सतपुड़ा के जंगल गीत फरोश, ठीक है, ये इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट रचनाएं रही हैं।
ठीक है, नागार्जुन की कविताओं को भी आपको याद रख लेना है, नरेश मेहता भी, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना भी। नागार्जुन जो यहाँ पर प्रगतिवादी हैं, नरेश मेहता जो है वो किस प्रकार के लेखक रहे हैं, ये आपके दूसरा सप्तक के ही कवि रहे हैं, जिनकी संशय की एक रात जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और डूबते मस्तूल इनका एक उपन्यास भी रहा है। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, ये आपको याद रख लेना है कि तीसरा सप्तक का प्रसिद्ध नाम रहा है देखना, और इन्हें इन्होंने कुआनो नदी नामक प्रसिद्ध रचना रची है और खूंटियों पर टंगे लोग, गर्म हवाएं इत्यादि इत्यादि भी इनकी रही हैं, इन्हें भी आपको एक बार जरूर याद रख लेना है। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना के साथ एक संयोग जुड़ा है, हिंदी पखवाड़े में ही इनका जन्म और हिंदी पखवाड़े में ही इनकी मृत्यु भी हुई थी, इस वाले प्रश्न को भी याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है, प्रारंभ में सरस्वती पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होती थी? तो याद रख लेना है आपको कि शुरुआत में जो सरस्वती पत्रिका थी ये होती थी काशी से प्रकाशित और बाद में ये इलाहाबाद से प्रकाशित होने लगी थी। सरस्वती पत्रिका से आपको जरूर प्रश्न ऐसा भी पूछा जाता है देखना कि जो सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन महावीर प्रसाद द्विवेदी ने प्रकाशन नहीं सॉरी संपादन जो है वो महावीर प्रसाद द्विवेदी ने कब से संभाला इसका संपादक कार्य? तो इन्होंने 1903 में संभाला था। 1900 में सबसे पहले एक संपादक मंडल रहा और इसके संस्थापक कौन थे? वो थे आपके चिंतामणि घोष। उसके बाद अकेले जो है सबसे पहले इसके संपादक कौन बने? वो थे श्याम सुंदर दास। उसको भी याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है देखना, ये यहाँ से जरूर प्रश्न पूछा जाता है। और जो कहानी विदा थी देखना वो सरस्वती पत्रिका के प्रकाशन वर्ष से ही निकली, ठीक है, याद रखिएगा। इनमें से मुक्तिबोध की कविता कौन सी नहीं है? तो अब आपको यहाँ पर बताना है देखिए कि मुक्तिबोध की जो कविता है वो कौन सी इनमें से नहीं थी। इनमें से कोई भी कविता जो है वो मुक्तिबोध की नहीं है, याद रखिएगा इसको, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है देखना, यहाँ से भी आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। असाध्य वीणा जो है ये लंबी कविता है अज्ञेय की। अंधेरे में जुगनू अजीत कुमार का संस्मरण है और विपात्र जो है ये मुक्तिबोध की रचना तो है लेकिन ये इनकी कविता नहीं है बल्कि इनका एकमात्र उपन्यास है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न आता है, निम्नलिखित में से कौन सी अभिव्यक्ति बिंब के समीप है? तो बिंब के बिल्कुल निकट ये बोल रहा है कि कौन सी अभिव्यक्ति मानी जाती है, तो यहां पर आपको याद रख लेना है मूर्ति विधान। बिंब का मतलब है जैसे कि हमारे सामने कोई एक मूर्ति यानी कि एक चित्र जो बनकर उभर रहा है तो वही इसके बिल्कुल समीप माना जाता है देखना, इस वाले प्रश्न को भी याद रखिए। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंध संग्रह का नाम क्या है? चिंतामणि। चिंतामणि कितने भागों में रहा ये? दो भागों में, लेकिन वर्तमान में इसके कितने खंड हैं? चार खंड हैं, ये भी आपको याद रख लेने हैं देखना। जो निबंध संग्रह रहा चिंतामणि भाग एक और भाग दो। हिंदी नवरत्न ये आपको याद रख लेना है, जो हिंदी नवरत्न के लेखक थे ये थे मिश्र बंधु। इसमें इन्होंने हिंदी के नौ जो प्रसिद्ध लेखक हैं उनका जिक्र किया है। और प्रबंध चिंतामणि जैनाचार्य मेरु तुंग की रचना है और पृथ्वी प्रदक्षिणा सेठ गोविंद दास की रचना रहेगी जो इसके यात्रा वृत्तांत है, ठीक है।
चलिए आगे देखते हैं हम। हम होंगे कामयाब, वी शैल ओवरकम, यह हिंदी अनुवाद किसने किया था? तो ये जो हिंदी अनुवाद किया था ये किया था गिरिजा कुमार माथुर ने। बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है देखना ये, हम होंगे काम आ, कामयाब एक दिन, मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास। तो आप भी कामयाब हो सकते हैं अगर आप सही तरीके से जो है अपनी तैयारियों को करते हैं और बिल्कुल बेसिक चीज़ें आपको इसमें पढ़नी है तो डेफिनेटली आप भी कामयाब होंगे। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम इस तरीके का बेहतर कंटेंट लाते रहते हैं। और बहुत सारे लोगों की ये डिमांड थी कि एल टी टेट के लिए भी एक दो वीडियोस जो हैं वो बना दी जाएं। हालांकि इससे पहले बहुत सारी वीडियोस देखना यूट्यूब में मैंने ऑलरेडी डाल दी हैं एल टी टेट के रिगार्डिंग, तो अगर आपने उन सभी वीडियोस को देखा होगा, अगर नहीं भी देखा है तो एक बार उनको भी देख लीजिए, क्योंकि वहीं से ही आपका सारा का सारा जो है वो क्लियर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। इनमें से कौन अर्थ प्रकृति नहीं है? तो अर्थ प्रकृति देखना नाटकों के अंतर्गत आती है, कथावस्तु के अंतर्गत। तो अर्थ प्रकृतियों में बीज, बिंदु, पताका, प्रक्रिया और कार्य आती है। लेकिन यहाँ पर जो नियताप्ति है, जो विकल्प नंबर सी है देखना, ये नाटक में जो कार्यावस्थाएं मानी जाती हैं उसको कहा जाता है। ठीक है, तो कार्य अवस्थाएं यानी कि नाटक को कैसे आगे की ओर ले जाना है उसमें आती है आपकी नियताप्ति। तो जो तीन चीजें हैं, बीज, बिंदु, पताका, प्रक्रिया और कार्य। हालांकि अर्थ प्रकृति के भी पांच भेद हैं और कार्यावस्थाओं के भी पांच भेद हैं, ये भी याद रख लेना है। तो यहाँ पर जो नियताप्ति है ये है नाटक की कार्यावस्था, ठीक है, और जबकि जो बीज, बिंदु, पताका, प्रक्रिया और कार्य हैं ये रहेंगे आपके अर्थ प्रकृतियां। चलिए यहाँ से लास्ट टाइम भी प्रश्न पूछा गया था, देखना आपको कथावस्तु से पूछा गया था कि जो आपको पूछा गया था कि जो एक आधिकारिक और प्रासंगिक क्या होती हैं, तो वो भी कथावस्तु ही होती हैं, ठीक है, उसको भी याद रखिएगा, ये प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। कौन सा प्रेम मार्गी सूफी कवि नहीं है? तो यहाँ पर देखिए जो प्रेम मार्गी सूफी कवि नहीं है ये थे मलूकदास। मलूकदास जो हैं ये संत काव्यधारा के कवि हैं जिनके गुरु थे पुरुषोत्तम दास। इसको याद रखिएगा, मलूकदास मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसकी पंक्ति भी कई बार पूछी जाती है देखना, जहां पर ये कहते हैं कि दास मलूक का कह गए सबके दाता राम, अजगर करे ना चाकरी पंछी करे ना काम, ये वाली पंक्ति है ना इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्ति है, इसको याद रख लेना है। मंझन की रचना थी मधुमालती, ये वही महत्वपूर्ण है, पंद्रह सौ पैंतालीस में। कुतुबन की थी मृगावती, ठीक है, और मुल्ला दाऊद की चंदायन जिसे लोर कथा के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, इन रीतिकालीन कवियों में आचार्य कवि कौन सा नहीं है? तो इनमें से जो आचार्य कवि नहीं था ये था आलम कवि। आलम जो है रीति मुक्त काव्यधारा के कवि रहे देखना, और इन्हें स्वच्छंद काव्यधारा के अंतर्गत भी हम मानते हैं। सिंपल सी बात याद रख लेनी है। तो इन्होंने आचार्य का बात है कि इन्होंने काव्य की शिक्षा दीक्षा देने की बात नहीं की, देखना यहाँ पर सिंपली। बाकी लेखकों ने जिस तरीके से रीति सिद्ध और रीतिबद्ध होने मतलब रीति के अंदर रहकर जो है रचनाएं की, इसलिए आलम जो यहाँ पर क्या हो जाएंगे, आचार्य कवि नहीं होंगे। चलिए अगला प्रश्न आता है, यही सच है कहानी के लेखक का नाम क्या है? तो ये प्रश्न तो बहुत बार पूछा गया है देखना, मन्नू भंडारी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, कुआनो नदी किस विधा की रचना है? महिलाओं लेखिक महिला लेखिकाओं से याद रखना जरूर, आपने जो चौबीसवां क्वेश्चन हमने देखा ना, उनकी रचनाओं को सबको देखना एक बार थोड़ा थोड़ा, क्योंकि वो छोटा सा टॉपिक है और वहां से जरूर प्रश्न आता है।
कुआनो नदी किस विधा की रचना है? तो ये आपको याद रख लेना है कि जो कुआनो नदी नामक विधा रहेगी ये काव्यात्मक रचना है और इससे बारे इसके बारे में हमने पहले ही देख लिया कि सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जो रहे हैं उनकी ये रचना है। अबे सुनबे गुलाब भूल मत पाई, भूल मत जो पाई खुशबू रंगो आब, उपरोक्त पंक्तियां किसकी हैं? तो ये निराला की जो कुकुरमुत्ता नामक काव्यकृति है देखना, इससे संबंधित ये इनकी पंक्तियां रहेंगी। और ये सारी ही रचनाएं, विनय से लास्ट टाइम आपको प्रश्न पूछा गया था कि विनय कविता किसकी है, तो निराला की है। तोड़ती पत्थर किसकी कविता है, ये भी निराला की है। राम की शक्ति पूजा भी निराला की है। यहाँ पर जो तोड़ती पत्थर और कुकुरमुत्ता है देखना, ये दोनों ही इनकी प्रगतिवादी स्वर की रचनाएं रही हैं। ये वाला प्रश्न भी कई बार पूछ लिया जाता है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। यहाँ पर जो गुलाब है वो पूंजीवाद का प्रतीक माना गया है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। काशी में प्रकट भय रामानंद चेताई पंक्ति किसकी है? रामानंद किसके गुरु थे? रामानंद थे जो आपका कबीर है उनके गुरु। तो यहां पर ये सिंपल सी बात है कि ये कबीर ने पंक्ति कही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से किस कवि को आलसियों का समर्थक कवि कहा जाता है? तो ये मलूक दास को ही का, को ही कहा जाता है देखना, तभी तो इनकी पंक्ति भी फेमस हुई कि अजगर करे ना चाकरी, पंछी करे ना काम, दास मलूक का कही गए सबके दाता राम। ठीक है, ध्यान रख लेना आपको, मलूक दास की ये फेमस पंक्ति रही है और इसी के आधार पर इन्हें आलसियों का समर्थक कवि भी कहा जाता है। इसके अलावा इनकी एक और पंक्ति रही है देखना, नाम हमारा खाक, हम खाकी बंदे, खाक ही से पैदा किए अति गाफिल गंदे। इसको भी याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्ति है ये भी। उनतीसवां प्रश्न है, विद्यापति ने किस भाषा में साहित्य रचना नहीं की है? तो विद्यापति ने अवहट्ट में लिखा था कीर्ति पताका और कीर्तिलता। संस्कृत में इसने बहुत सारी रचनाएं लिखी, जैसे पुरुष परीक्षा होगी, भू परिक्रमा होगी, दान वाक्यावली, गंगा वाक्यावली, ठीक है, इस तरीके से बहुत सारी रचनाएं इसकी हैं संस्कृत में। ज़्यादातर रचनाएं अगर आपको पूछा जाए कि विद्यापति ने किस में लिखा, तो ये संस्कृत में ही लिखा था। और मैथिली में इनकी पदावली, जिसके चलते इन्हें मैथिल कोकिल की संज्ञा भी दी गई थी, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट। और भोजपुरी में इन्होंने कोई रचना नहीं रची थी, इसको याद रखिएगा। विद्यापति को कड़ी का कवि भी कहा जाता है, आदिकाल और भक्तिकाल के बीच की कड़ी का काम इन्होंने किया है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है। और साथ ही साथ विद्यापति से आपको याद रख लेना है कि विद्यापति जो हैं इन्हें क्या कहा जाता है, श्रृंगार रस का सिद्ध वाक कवि भी कहा जाता है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, इसके बारे में देखना। और हिंदी में कृष्ण गीत परंपरा का प्रवर्तक ये भी विद्यापति को ही कहा जाता है, हिंदी में कृष्ण गीत परंपरा का प्रवर्तक। वक्रोक्ति जीवित किसकी कृति है? तो आपको सिंपली याद रख लेना है कि जो वक्रोक्ति जीवित जीवित है ये रचना है कुंतक की। और भामा ने वक्रोक्ति को सभी अलंकारों का मूल माना है, ये बात भी आप याद रखेंगे। वक्रोक्ति के कितने भेद हैं? छह भेद हैं मूल रूप से, ठीक है। आलाखंड का अन्य नाम क्या था? तो आलाखंड जो है ये परमाल रासो के नाम से जानी जाती है। और इसके रचनाकार कौन थे? इसके रचनाकार रहे हैं जगनिक। मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है देखना ये भी, इसे भी याद रखिएगा, ठीक है। आलाखंड के रचनाकार कौन हो जाएंगे? जगनिक हो जाएंगे, याद रखिएगा देखना। और परमाल रासो के नाम से जाना जाता है।
अगला प्रश्न आता है यहाँ पर, पृथ्वीराज रासो में अध्यायों का क्या नाम है? तो बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है देखना ये, पृथ्वीराज रासो में अध्यायों को नाम दिया गया है समय, और इसमें कितने समय हैं? इसमें जो है समय रहेंगे सिक्सटी नाइन, उनहत्तर समय। और छंद कितने प्रकार के हैं? अड़सठ प्रकार के छंद हैं। मुख्य रूप से यहाँ पर कौन सा छंद आता है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, इसके बाद कौन सा प्रश्न आता है देखना। इसके बाद है शब्दानुशासन के लेखक कौन है? तो ये हैं हेमचंद्र। वररुचि की थी जो आपकी, आपकी कौन सी प्राकृत प्रकाश, ठीक है। और हेमचंद्र ने प्राकृत व्याकरण भी लिखा था, लेकिन यहाँ पर शब्दानुशासन भी इनकी ही रचना रही है। संस्कृत में इनकी जो रचना थी वो थी काव्यानुशासन, इसको भी याद रखिएगा। अपभ्रंश में इनकी थी शब्दानुशासन। विद्याधर की एकावली एंड जो आपका विश्वनाथ है, इन्होंने कौन सी लिखी थी? साहित्य दर्पण, याद रखिएगा इसको भी, ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। कोर्ट मार्शल, यहाँ पर कोर्ट मार्ल हो गया है, इसको ठीक कीजिएगा आप सब लोग। कोर्ट मार्शल समाज की किस समस्या पर आधारित कृति है? पहली चीज तो याद रख लेना है कि कोर्ट मार्शल क्या है, ये एक आपका नाटक है और इसके रचनाकार कौन है? स्वदेश दीपक, ठीक है, उसको याद रखिएगा। साथ ही साथ आपको याद रख लेना है कि ये जातिवाद की समस्या पर आधारित है, जिसमें नाटककार ने यह बताने का प्रयास किया है कि जातिवाद की समस्या इतनी ज़्यादा बढ़ गई है आज के समय में कि हमारे देश की फौज भी जो है वो इससे नहीं बच पाई है। तो फौजी जीवन की सच्चाई और साथ ही साथ आपको बताना है कि जातिवाद की समस्या। चलिए अगला प्रश्न आता है यहाँ पर, अज्ञेय द्वारा रचित काव्य संग्रह कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर जो अज्ञेय के द्वारा रचित काव्य संग्रह नहीं है वो है फूल नहीं रंग बोलते हैं, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है देखना ये वाला प्रश्न भी, फूल नहीं रंग, रंग बोलते हैं, ये रंदक हो गया, इसको ठीक कीजिएगा, ठीक है। फूल नहीं रंग बोलते हैं किसकी कृति है, ये आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है देखना। चलिए अगला नाम आता है, अर्चना काव्यकृति के रचनाकार कौन है? तो अर्चना जो रचना है देखिए ये है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की कृति, याद रखिएगा इसको। इसके अलावा यहाँ पर आपको मैथिली शरण गुप्त, जयशंकर प्रसाद और महादेवी वर्मा इनकी रचनाओं को भी याद रख लेना है। और साथ ही साथ अगर निराला की कुछ अन्य रचनाएं भी रही हैं उन्हें भी आप एक बार जरूर याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, अनुवाद का प्रकार इनमें से कौन सा नहीं है। देखिए यहाँ पर अनुवाद से संबंधित प्रश्न आपको जरूर पूछा जा सकता है, अनुवाद विज्ञान से पूछते हैं और थोड़ा सा आप भाषा से रिलेटेड देखेंगे कि जिस भाषा में जिस भाषा से अनुवाद होता है उससे प्रश्न जरूर पूछा जाता है एलटी टेट में, तो वो भी आप एक बार जरूर देखिएगा। तो अनुवाद जो है ये भावानुवाद भी होता है देखना, जहाँ पर हम सिर्फ भावों को ही अब अनुवादित करें वो भावानुवाद होगा, जहाँ पर शब्द टू शब्द अनुवाद होगा वो शब्द अनुवाद होता है। गुण अनुवाद यहाँ पर नहीं होता, तो यहाँ पर विकल्प नंबर सी जो है ये अनुवाद का प्रकार यहाँ पर नहीं होगा। जबकि जो आशु अनुवाद है, आशु का मतलब होता है शीघ्र अनुवाद, इसको भी आप याद रखिएगा, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हरिशंकर परसाई ने मुख्यतः किस विधा में लेखन किया है? तो हरिशंकर परसाई हम सब लोग जानते हैं कि एक व्यंग्य के लिए जाने जाते हैं, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट विधा इनकी जो रहेगी व्यंग्यात्मक विधा, ठीक है। इसके अलावा इनमें से हरिशंकर परसाई की रचना कौन सी है? तो हरिशंकर परसाई की जो रचना यहाँ पर रहेगी देखना वो है भोला राम का जीव। इसको आप याद रखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनकी कहानी देखना, व्यंग्यात्मक कहानी है। तो भोला राम का जीव, जामुन का पेड़ जो था वो कृष्णचंद्र की है और अंगद का जो पांव है श्रीलाल शुक्ल की रचना मानी जाती है व्यंग्यात्मक। ठीक है, याद रखिएगा इनको, सभी यहाँ पर नहीं है। इनमें से कौन सी रचना गीति नाट्य है? तो यहाँ पर गीति नाट्य है अंधायुग। अंधायुग किसकी रचना है? ये है धर्मवीर भारती की। इसको भी आप याद रखिएगा, जो महाभारत की जो पृष्ठभूमि पर आधारित रचना मानी जाती है। अंधेर नगरी भारतेंदु हरिश्चंद्र का नाटक है जिसका रूप है प्रहसन, इसको भी आप याद रखिएगा। एंड इसके अलावा जो अन्य रचनाएं हैं इन्हें भी आप एक बार जरूर देखिए, ये किस किस की रहती हैं। रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम, यह पंक्ति किसकी है? तो ये भारतीय काव्यशास्त्र से प्रश्न आया है देखना यहाँ पर। तो रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम ये कहा था पंडित राज जगन्नाथ ने। इकतालीस का विकल्प नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा कि जो रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम है ये किसकी रचना है? ये है आपका जगन्नाथ की। भामा ने क्या कहा था? भामा ने कहा था शब्दार्थों सहितो काव्यम, मम्मट की थी काव्य प्रकाश। ठीक है, तो मम्मट से भी आपको कुछ चीज़ें याद रखने लायक हैं। ठीक है, इसके अलावा जो विश्वनाथ थे इनकी साहित्य दर्पण रचना रही है वाक्य रसात्मकम, इसने वाक्य रसात्मकम काव्यम ये वाली पंक्ति इसने कही है। ठीक है, तो एक बार इसे भी आप जरूर याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रयोगवाद को बैठे ठाले का धंधा किसने कहा था? तो प्रयोगवाद को जो बैठे ठाले का धंधा कहा था ये कहा था आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी जी ने, और इन्होंने ही प्रयोगवाद शब्द का इस्तेमाल सबसे पहले पहल किया था मेरी प्रयोगवादी रचनाओं में। ठीक है, यहाँ पर याद रखिएगा। शैलीगत विद्रोह किसने कहा है? डॉक्टर नगेंद्र ने प्रयोगवाद को कहा था। ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण है कि शैलीगत विद्रोह इसने इसको कहा था। इनमें से हिंदी साहित्य का इतिहास किसने नहीं लिखा था? तो यहाँ पर डॉक्टर नगेंद्र ने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा नहीं था, बल्कि इन्होंने इसका संपादन किया था। महत्वपूर्ण प्रश्न है देखना ये कि डॉक्टर नगेंद्र ने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा नहीं बल्कि संपादित किया था। अगला प्रश्न आता है, विनय पत्रिका की भाषा क्या थी? तो जो विनय पत्रिका है, पहली चीज तो याद रख लेना, ये तुलसीदास की रचना रही है और इसकी भाषा जो है वो ब्रज भाषा में लिखी गई ये कृति है। ठीक है, और ब्रज और अवधि दोनों भाषाओं में समान रूप से ही तुलसीदास ने रचनाएं रची। कौन से कवि रीति सिद्ध हैं? तो यहाँ पर जो बिहारी हैं देखना वो रीति सिद्ध हैं। देवमत्तीराम और पद्माकर ये रीतिबद्ध कवि हैं, और अंतिम श्रृंगारी रीतिबद्ध कवि जो हैं वो पद्माकर को ही माना जाता है। ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है, ताजमहल का टेंडर नामक के रचनाकार कौन है? नाटक के रचनाकार जो है वो कौन रहे?
तो जो ताजमहल का टेंडर है देखना, ये अजय शुक्ला की रचना रही है। मोस्ट इंपॉर्टेंट कृति है इनकी, इसको जरूर पूछा जाता है देखना, और ये पुराने पेपर में भी कई बार पूछा गया है प्रश्न। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, कवित रत्नाकर के लेखक कौन हैं? तो जो कवित रत्नाकर हैं ये सेनापति की रचना मानी गई है। महत्वपूर्ण है देखना ये भी, इसे भी आप याद जरूर रखिएगा। सेनापति जो है इन्हें आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भक्तिकालीन फुटकल कवियों में स्थान दिया था। साथ ही साथ केशव को भी उन्होंने भक्तिकालीन फुटकल कवियों में रखा, जबकि चिंतामणि को उन्होंने अखंड परंपरा के आधार पर रीतिकाल का प्रवर्तक माना था। ठीक है, निराला का जन्म वर्ष क्या है? तो निराला का जन्म वर्ष जो है ये आता है आपका अठारह सौ संतानवे। यहाँ पर चारों जो छायावादी प्रमुख कवि रहे देखना, उनके जन्म वर्ष रखे गए हैं। 1889 में जो जन्मे थे ये थे जयशंकर प्रसाद, 1900 में सुमित्रा नंदन पंत और 1907 में महादेवी वर्मा का जन्म वर्ष है। बुद्धू का कांटा और सुखमय जीवन कहानियां किसकी हैं? तो ये थी चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी की कहानियां। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट कहानीकार हैं देखना चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी, जिन्होंने समालोचक नामक पत्रिका का संपादन भी किया था। यह भी महत्वपूर्ण है। 1902 में इन्होंने इस पत्रिका का संपादन किया था, लेकिन इनकी जो बुद्धू का कांटा, सुखमय जीवन कहानियां हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कहानियां रहीं। लेकिन इसके साथ साथ इनकी जो सबसे श्रेष्ठ कहानी है वो कौन सी है? वो थी उसने कहा था। और उसने कहा था कहानी 1915 में लिखी गई है और जो देश जो प्रथम विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि पर आधारित कृति मानी जाती है। ठीक है, इसको याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, उत्साह नामक निबंध के लेखक कौन रहे? तो जो उत्साह लेखक के रचनाकार हैं ये हैं रामचंद्र शुक्ल। याद रखिएगा, सरदार पूर्ण सिंह ने सच्ची वीरता लिखा था, उसे आप याद रखिएगा। एंड साथ ही साथ यहाँ पर जो अन्य नाम है इनसे भी आपको कुछ कुछ चीज़ें याद रखनी है। इनमें से अनुप्रास का भेद कौन सा नहीं है? तो इनमें से जो वर्णानुप्रास है देखना वो इसमें नहीं आता, जो अनुप्रास के भेदों में। तो आपको मुझे कमेंट सेक्शन में जाके ये बताना है कि अनुप्रास के कितने भेद होते हैं, ये प्रश्न भी आपको पेपर में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृष्ण गीतावली किसकी रचना है? तो जो कृष्ण गीतावली है ये तुलसीदास की रचना है और इसकी भाषा भी क्या रही है, ब्रज भाषा में ही लिखी गई थी। यहाँ पर मीराबाई की नरसिंह जी का मायरा बड़ी इंपॉर्टेंट है देखना, गीत गोविंद की टीका भी इन्होंने लिखी थी, उसे भी आप जरूर याद रखें। रसखान की प्रेम वाटिका और दानलीला मोस्ट इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं। सूरदास की तो खैर आप जानते हैं, सुरसागर, साहित्य लहरी और सुरसरावली, ठीक है, इनको याद रखिए। हिंदी की हिमायत किसकी रचना है? तो ये थी प्रताप नारायण मिश्र की, और इन्हें हिंदी का हिमायती भी कहा जाता है। और साथ ही साथ याद रख लेना, इन्होंने एक नारा भी दिया, हिंदी हिंदो हिंदुस्तान, जपो निरंतर एक जुबान, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने क्या था कहा था? इसने कहा था हिंदी नई चाल में ढली 1873 में। और साथ ही साथ इन्होंने कहा निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे ना ये कुसूल। जबकि बालकृष्ण भट्ट ने हिंदी प्रदीप नाम से एक पत्र का संपादन भी किया था, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है देखना, इसे भी याद रखिए। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय का मुख्यालय कहाँ है? तो ये था आपका वर्धा में, याद रखिएगा। ये वाला प्रश्न भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है देखना, जो भी आपकी सभाएं और संस्थाएं रहीं यहाँ से प्रश्न जरूर पूछा जाता है।
जायसी की कृति इनमें से कौन सी नहीं है? तो मधुमालती। मधुमालती किसकी रचना है? ये हमने पहले भी डिस्कस कर लिया, ये थी मंझन की रचना और इसका जो रचना काल है वो 1545 है। जबकि हजारी प्रसाद सॉरी जो आपका मलिक मोहम्मद जायसी है, ये इसे अपने से पहले की रचना मान लेते हैं, यानी कि वो 1540 से इसको पहले की बताते हैं, लेकिन सर्वमान्य मतानुसार इसे 1545 ही माना गया है, भले ही शुक्ल ने भी इसे पहले की ही माना है पद्मावत से। ठीक है, तो अखरावट, कन्हावत और चित्ररेखा ये इन्हीं की रचना रही हैं। अखरावट यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट है देखना, जिसमें हिंदी वर्णमाला के एक एक अक्षर को लेकर के सिद्धांत प्रस्तुत किए गए हैं। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा अखरावट से। अगला प्रश्न आता है देखना यहाँ पर, ठेठ हिंदी का ठाठ उपन्यास का रचना वर्ष क्या है? तो ये था 1899। ठीक है, इसको आप याद रखिएगा। ठेठ हिंदी का ठाठ किसकी रचना है? ये है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की रचना। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रख लेना है प्रश्न ये भी। इसके अलावा 1907 में इनका अधखिला फूल आया था, एक और उपन्यास। 1888 में श्यामा स्वप्न ठाकुर जगमोहन सिंह का है देखना, और 1890 में निसहाय हिंदू राधाकृष्ण दास ने लिखा था, उसको याद रखिए। निहार के रचनाकार का नाम क्या है? तो जो निहार रचना है ये महादेवी वर्मा की रचना रही है। निहार, रश्मि, नीरजा, दीपशिखा, यही आती है ना उसकी। और यामा पर महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, वो भी आप जरूर याद रखिएगा। ठीक है, तो ये भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जिन्हें आपको याद रख लेना है। रामनरेश त्रिपाठी की रचनाओं को याद रखने की सिंपल सी ट्रिक है जो मैंने लाइव क्लास के दौरान भी बताई थी कि मिलन के पथ पर मानसी को आया स्वप्न, मिलन से मिलन, पथ से पथिक, मानसी से मानसी और स्वप्न से स्वप्न। इसके अलावा इन्होंने एक और रचना रची थी जिसका नाम था कविता कौमुदी, उसको भी आप याद रखेंगे। गया प्रसाद शुक्ल स्नेही, इसके अलावा इन्होंने त्रिशूल उपनाम से भी लिखा है और स्नेही उपनाम से इन्होंने श्रृंगारी रचनाएं लिखी और त्रिशूल उपनाम से इन्होंने किस प्रकार की रचनाएं लिखी थी, जो देशभक्ति परक रचनाएं रची हैं। ठीक है, तो त्रिलोचन जो है ये प्रगतिवादी लेखक हैं, इनको भी आप याद रखिएगा। कविता क्या है कि विधा क्या है, तो जो कविता क्या है देखना ये निबंध है, और ये किसका निबंध है, ये है जो आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल रहे उनका मोस्ट इंपॉर्टेंट निबंध देखना, जिससे कई बार इनकी पंक्तियां वगैरह भी पूछ ली जाती हैं। अगला प्रश्न हम देखेंगे, अष्टछाप के कवियों में नियुक्त प्रथम कीर्तनकार कवि कौन थे? तो देखिए वैसे कीर्तन का जो दायित्व दिया गया था वो दिया गया था कुंभन दास को, लेकिन सबसे पहले जो नियुक्त हुए थे ये थे सूरदास। अष्टछाप की स्थापना 1565 में हुई थी, किसके द्वारा? विट्ठलनाथ जी के द्वारा। अष्टछापी जो लेखक ये कवि रहे हैं, ये श्रीनाथ जी के मंदिर में ईश्वर की उपासना करते थे, और ये जो मंदिर बनाया था श्रीनाथ जी का मंदिर, ये किसने बनवाया? ये वल्लभाचार्य ने अपने जो शिष्य पूर्णमल खत्री से 1519 में बनवाया था। इसको भी आप याद रखिएगा। अष्टछाप का जहाज किसे कहा जाता था? तो वो थे आपके सूरदास ही। ठीक है, याद रखिएगा। नंददास से याद रख लेना है आपको कि अष्टछापी कवियों में सबसे छोटे थे। कृष्णदास जो यहाँ पर अधिकारी के रूप में थे। ठीक है, याद रखना है आपको। रामायण महानाटक किसकी रचना है? तो ये प्राणचंद चौहान की रचना है देखना। विष्णु दास की रचना थी रामायण कथा, जो रामकथा से संबंधित हिंदी में रचित प्रथम प्रबंध काव्य रहा। नाभादास ने लिखी थी भक्तमाल और तुलसीदास ने लिखा था रामचरितमानस पंद्रह चौहत्तर में, ठीक है। तो इस तरीके से याद रखिए। सचेतन कहानी आंदोलन आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो जो भी आपके कहानी आंदोलन रहे देखना, समकालीन कहानी आंदोलन, वो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर जो सचेतन कहानी रहा, इसके जो प्रवर्तक थे ये थे महीप सिंह। अमृत राय ने सहज कहानी आंदोलन चलाया, कमलेश्वर ने जो आपका समांतर कहानी आंदोलन चलाया, राकेश वत्स ने सक्रिय कहानी आंदोलन चलाया था, ठीक है। इनको याद रखिएगा जितने भी कहानी आंदोलन रहे हैं। किस हिंदी लेखक को कमलेश के नाम से जाना जाता है? तो इसमें विकल्प नंबर ए जो आएगा पदम सिंह शर्मा, इसे क्या कहा जाता है? कमलेश के नाम से भी जाना जाता है। और इन्होंने हिंदी साहित्य में तुलनात्मक आलोचना की शुरुआत की थी और इन्होंने बिहारी और सादी की तुलना सबसे पहले की थी, ठीक है। साथ ही साथ इन्होंने पद्म पराग शीर्षक से प्रथम संस्मरण भी लिखा था, वो भी आपने याद रख लेना है। जबकि जगदम्बा प्रसाद को क्या कहा जाता है? इनको हितैषी के नाम से जाना जाता है, हरिकृष्ण को प्रेमी के नाम से जाना जाता है और गया प्रसाद शुक्ल इन्हें स्नेही और साथ ही साथ इन्हें जो त्रिशूल उपनाम से भी जाना जाता है। मतवाला पत्रिका का प्रकाशन किस स्थान से होता था? तो ये कलकत्ता से प्रकाशित होती थी। मतवाला पत्रिका के संपादक कौन थे, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखना आता है ये प्रश्न। जिहाल मिस्किन मकुन तगाफुल दुराय नैना पंक्ति किसकी है? तो ये जो पंक्ति है ये है अमीर खुसरो की पंक्ति, इसको भी आप याद रखिएगा, इनकी गजल है, ठीक है। अगला प्रश्न है, उषा प्रियंवदा की कहानी कौन सी है? तो यहाँ पर जो उषा प्रियंवदा की कहानी है देखना, ये है वापसी कहानी। जबकि पर्दा जो है ये यशपाल की है, परिंदे निर्मल वर्मा की है और पाजेब कहानी जो है ये जैनेन्द्र की कहानी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है देखना, इसे भी आप याद रखिएगा। उदात्त तत्व पर बल देने वाले काव्यशास्त्री कौन है? तो यहाँ पर जो उदात्त पर बल दिया था देखना, वो दिया था लोंजाइनस ने। अरस्तु ने कौन सी बात कही? इसने अनुकरण का सिद्धांत या त्रासदी का सिद्धांत दिया था, ये बात आप याद रखिएगा। साथ ही साथ आई ए रिचर्ड्स, इन्होंने मूल्य का सिद्धांत प्रतिपादित किया है, उसे भी आप याद रखिएगा। साथ ही साथ आता है क्रोचे, क्रोचे ने दिया था अभिव्यंजनावाद का सिद्धांत, ठीक है, ये महत्वपूर्ण है। क्रोचे का संबंध किस देश से था? तो क्रोचे जो थे ये इटली के रहे हैं, अभिव्यंजनावादी रहे, ये देखना, तो ये बात याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है आपके पास प्रश्न, जिस भाषा में अनुवाद किया जाता है उसे क्या कहा जाता है? देखिए मैं और से से ही याद रख लेना है। जिस में किया जाता है वो होती है लक्ष्य भाषा और जिस से होता है उसे हम क्या कहते हैं? स्रोत भाषा। फॉर एग्जाम्पल हमने हिंदी से अंग्रेजी में करना है तो हिंदी क्या हो जाएगी? हिंदी हो जाएगी स्रोत भाषा और जो आपका अंग्रेजी है वो हो जाएगी आपकी लक्ष्य भाषा, ठीक है, याद रख लेना है। नेक्स्ट है यहाँ पर, कब तक पुकारूं उपन्यास के लेखक कौन है? तो ये उपन्यास था रांगेय राघव का। रांगेय राघव ने कैसे कैसे उपन्यास लिखे, इसने ऐतिहासिक भी लिखे और इसने जो है आपका प्रगतिवादी भी लिखे हैं। देखना इस तरीके से आप देखेंगे रांगेय राघव जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है उपन्यासों के क्षेत्र में, ठीक है, ध्यान रखना पड़ेगा इसके बारे में भी।
इसके अलावा नाटक में पर्दे के पीछे से दी जाने वाली सूचना को क्या कहा जाता है? तो नाटक में पर्दे के पीछे से जो सूचना दी जाती है उसे कहते हैं चुलिका। जो सूचिका सूचना देने वाला होता है उसे हम कहते हैं विष्कंभक, ठीक है। और जो नेपथ्य होता है वो पर्दे के पीछे का भाग रहता है। और पर्दे को क्या कहा जाता है यहाँ पर? यवनिका कहा जाता है, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। सूच्य क्या होता है? यानी कि ऐसी कथावस्तु या ऐसी चीजें जिनको हम पर्दे पर प्रदर्शित नहीं कर सकते उसको ही हम क्या कहते हैं, जिनके हम केवल सूचना मात्र देते हैं, वो आपका क्या कहलाता है? सूच्य। सूच्य को ही अर्थोपक्षेपक के नाम से भी जाना जाता है, अर्थोपक्षेपक। नेक्स्ट आता है नाटक में स्वगत कथन से क्या अभिप्राय है? स्वगत कथन, स्व का मतलब होता है स्वयं और गत कथन हुआ अपने आप से बातचीत करना। विकल्प नंबर डी इसका क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका स्वगत कथन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखना, च व्यंजन किस प्रकार की ध्वनि है? तो यहां पर यह है, च है आपका अल्प प्राण, तो अल्प प्राण अघोष अल्प प्राण, ठीक है, जिसमें ज्यादा घर्षण आपको करने नहीं पड़ता, ठीक है। तो ये एक तीन पांच का जो फॉर्मूला है वो आप याद रखेंगे। अघोष अल्प प्राण ही आपका क्या कहलाता है, जो एक और तीसरा वर्ण, एक तीन और पांचवा जो वर्ण रहे हैं प्रत्येक वर्ग के। मलबे का मालिक किस विधा की रचना है? तो मलबे का मालिक जो कहानी है देखना, और ये किसकी कहानी है? ये है मोहन राकेश की कहानी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और इस पर एक मूवी भी बनी है, ये आपने मुझे कमेंट सेक्शन पर जान जाके बताना है कि कौन सी मूवी जो है वो मलबे की कहानी नामक मलबे की कहानी पर बनी है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम अगला प्रश्न क्या है। लहना सिंह किस कहानी का पात्र है? तो लहना सिंह जो है ये है आपका जो उसने कहा था कहानी है, देखना चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी की, इसका मुख्य पात्र जो है वो लहना सिंह है। और ये जो आपका उसने कहा था कहानी है ये फ्लैशबैक शैली में लिखी गई पहली कहानी मानी जाती है, इसे भी याद रखिए, ठीक है। तो इसके अलावा यहाँ पर जो अन्य कहानी कहानियाँ रही हैं देखना, इसे भी आप याद रखिएगा। सारी की सारी कहानियाँ अन्य जो रहें ये किसकी हैं? प्रेमचंद की कहानियाँ मानी जाती हैं। मानी जाती क्या मतलब हैं, ठीक है। नमक का दरोगा भी प्रेमचंद की है, ईदगाह भी उसी की है, और ठाकुर का कुआं भी जो है ये भी प्रेमचंद की ही कहानी रही है। इनके पात्रों को भी एक बार जरूर देखें। बाणभट्ट की आत्मकथा किसकी रचना है? तो बाणभट्ट की आत्मकथा हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है, लेकिन ये आत्मकथा नहीं है देखना, कई बार ऐसे भी प्रश्न पूछते हैं कि ये किस विधा की रचना है, तो आत्मकथा मत कीजिएगा इसको, ये जो रचना है ये आपका उपन्यास ही है, ठीक है, जिसमें छठी और सातवीं शताब्दी के आसपास की घटनाओं का वर्णन मिलता है। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी किस प्रकार के उपन्यासकार हैं, ये वाला प्रश्न भी पूछा जा सकता है। ये हो जाएगा आपका ऐतिहासिक और सांस्कृतिक उपन्यासकार, ठीक है। नेक्स्ट आता है धरती धन न अपना के लेखक कौन है? पहली चीज तो याद रखिएगा, धरती धन न अपना के लेखक हैं जगदीश चंद्र, और ये इनका किस प्रकार का उपन्यास है ये इनका दलित उपन्यास है, ठीक है, याद रखिएगा इस प्रश्न को भी, बहुत महत्वपूर्ण है देखना ये। निर्मल वर्मा के उपन्यास कौन कौन से हैं? वे दिन, लालटेन की छत इत्यादि इत्यादि, ठीक है, ये महत्वपूर्ण है ना इसके। विष्णु प्रभाकर का जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है अर्धनारीश्वर, उसको याद रखिएगा। कृष्णा सोबती का आता है जिंदगी नामा, जिसे आपने जरूर याद रख लेना है, वो भी इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट उपन्यास रहेगा। कुरु कुरु स्वाहा उपन्यास किसका है? तो ये जो उपन्यास है देखिए ये है मनोहर श्याम जोशी का, ठीक है। इन्होंने एक और रचना लिखी थी लखनऊ मेरा लखनऊ, उसको भी याद रखिएगा। इसके अलावा कुरु कुरु स्वाहा के साथ साथ इनके उपन्यासिक कृतियां रही हैं, देखना कौन कौन सी, कवासी, कयाप इत्यादि इत्यादि, उन्हें भी आप याद रखिए, ठीक है। मन्नू भंडारी को तो खैर आप जानते ही हैं, इसके मुख्य जो दो ही उपन्यास आते हैं आपका बंटी और महाभोज, ठीक है, उन्हें आप याद रखिए। हालांकि इसके अलावा इसने स्वामी नाम से भी एक उपन्यास और लिखा था, और इसने अपने पति के साथ मिलकर, जो राजेंद्र यादव रहे, उनके साथ मिलकर इन्होंने एक उपन्यास लिखा था, वो कौन सा है ये मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर आप जरूर बताइएगा, ठीक है। शिव प्रसाद सिंह अलग अलग वैतरणी, मोस्ट इंपॉर्टेंट उपन्यास इसका, ठीक है। भारत में प्रचलित प्राचीनतम लिपि कौन सी थी? तो यहाँ पर आपको बताना है कि इनमें से सबसे प्राचीनतम लिपि थी वो कौन सी रही है। तो यहाँ पर जो खरोष्ठी लिपि है देखना, ये भारत की सबसे प्राचीनतम लिपि मानी जाती है, इसे आप एक बार जरूर देखिएगा, ठीक है। उसके बाद अगला जो प्रश्न आता है, रामचंद्र शुक्ल ने बिंबवाद का प्रवर्तक किसे माना है? तो बिंबवाद का जो प्रवर्तक था वो था वैसे किसको माना जाता है? टी ई हयूम को, लेकिन यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है रामचंद्र शुक्ल ने बिंबवाद का प्रवर्तक किसे माना है, तो ये मानते हैं एफ एस फ्लिंट को। यहाँ पर प्रश्न अगर आपको ऐसा भी प्रश्न पूछा जाए कि इनमें से कौन सा बिंबवादी नहीं है, तो इसमें हो जाएगा सिगमंड फ्राइड। सिगमंड फ्राइड जो है ये है मनोविश्लेषणवादी, जबकि एजरा पाउंड जो है देखना ये बिंबवाद के प्रवर्तक माने जाते हैं, ठीक है, यानी कि सबसे ज्यादा महत्व दिया है इन्होंने बिंबवाद को, ठीक है, एजरा पाउंड ने। तो Ezra Pound, T E Hume और एफ एस फ्लिंट ये हैं आपके बिंबवादी, जबकि सिगमंड फ्राइड जो है ये मनोविश्लेषणवादी हो जाएंगे। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बिंबवाद का प्रवर्तक माना एफ एस फ्लिंट को, याद रखिएगा। पश्चिमी हिंदी की बोली कौन सी नहीं है? तो बोलियों से संबंधित प्रश्न जरूर बनेगा, वहां से आपको देखना ही है। हालांकि मैंने जानबूझ के बोलियों से संबंधित प्रश्न यहाँ पर कम रखे हैं, क्योंकि अक्सर वहां से प्रश्न क्या बनते, मतलब बनते ही रहते हैं, तो ये तो कॉमन सा प्रश्न है देखना यहाँ पर। तो अवधि इसमें नहीं होगी, अवधि जो है वो पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है। पूर्वी हिंदी में क्या आता है? अवधि, बघेली और छत्तीसगढ़ी, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है झलके अति सुंदर आनंद गौर पंक्ति किसकी है? तो ये है घनानंद की पंक्ति। यहाँ पर जितने भी लेखक नीचे लिखे गए हैं देखना, इन सब की पंक्तियां आपको जरूर याद रख लेनी है, ठीक है। घनानंद ने एक और लिखी थी, लोग हैं लागी कवित बनावत मोही तो मेरे कवित बनावत, हीन भय जलमीन, ये वाली पंक्ति भी इसकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उसे भी आप जरूर याद रखें, है ना।
एंड बाकी इसके बाद शुद्ध वर्तनी आपको बतानी है कि सन्यासी की शुद्ध वर्तनी कौन सी है। तो सन्यासी की जो शुद्ध वर्तनी है देखिए ये है विकल्प नंबर ए, ठीक है, इसको याद रखिएगा। स के ऊपर बिंदी भी लगेगी, आधा न भी आएगा, यासी भी आएगा, तो विकल्प नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। रोटी और संसद का रूप क्या है? तो आपको सिंपली याद रख लेना है कि जो रोटी और संसद है एक कविता है ये, और ये एक छोटी कविता है। एक इंसान रोटी बेलता है, एक इंसान रोटी बनाता है, क्या है ऐसा था ना वो, ठीक है, कि एक तीसरा इंसान भी है ना जो रोटी बनाता है ना खाता है, बल्कि वो रोटी से खेलता है। मैं पूछता हूँ तीसरा आदमी कौन है? मेरे देश की संसद मौन है। इतनी सी कविता है ये, छोटी सी कविता है देखना, और ये सुदामा पांडे धूमिल की कृति है, इसे भी आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। और संसद से सड़क तक इनका एक काव्य संग्रह रहा है, वो याद रखिएगा। कविता संग्रह जो होगा वो होगा संसद से सड़क तक, ठीक है, याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं, होरी किस उपन्यास का मुख्य पात्र है? तो जो होरी है देखना, ये है आपका जो गोदान है उसका मुख्य पात्र। गबन के मुख्य पात्र का नाम है रामानाथ, जबकि जालपा जो है उसकी अन्य जो सहयोगी पात्र है। रंगभूमि में सूरदास आता है, पूस की रात इसकी कहानी है, तो इसमें आपका जो हल्कू है वो इसका मुख्य पात्र है देखना। सतरंगे पंखों वाली किसकी रचना है? तो ये है नागार्जुन की रचना और ये इसकी काव्यात्मक कृति है, इसे आप जरूर देखिएगा। नागार्जुन को किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। और साथ ही साथ नागार्जुन से दो प्रश्न और बनते हैं। हिंदी में इन्होंने किस नाम से मतलब लिखा? नागार्जुन के नाम से लिखा। मैथिली में ये यात्री उपनाम से लिखते थे और इनका मूल नाम क्या था, ये वाला प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे भी आप कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताइए और ये पेपर में आपको पूछा जा सकता है, ठीक है। आगे देखते हैं, लहरों के राजहंस नाटक के लेखक कौन हैं? तो ये रहेंगे आपके मोहन राकेश। मोहन राकेश के दो तीन नाटक हैं देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो, लहरों के राजहंस, आधे अधूरे और जो आषाढ़ का एक दिन है। पैर तले जमीन इसका अधूरा था जिसे कमलेश्वर ने पूरा किया था, और इसके एकांकी रहे अंडे के छिलके और एक सिपाही की माँ, ठीक है। और साथ ही साथ इसने बहुत बड़ा सवाल नाम से भी लिखा था एक, उसे भी आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन थे? तो यहाँ पर अद्वैतवाद का जो प्रवर्तक हो जाएगा विकल्प नंबर सी शंकराचार्य। रामानुजाचार्य का था कौन सा? विशिष्टाद्वैतवाद, निम्बार्काचार्य का द्वैताद्वैतवाद और मध्वाचार्य का द्वैतवाद, ठीक है। इन्हें याद रखिए देखना, ये वाला प्रश्न भी महत्वपूर्ण हो सकता है, ठीक है, याद रखिएगा इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, रसों की संख्या कितनी मानी जाती है? तो मुख्य रूप से वैसे रस जो है वो आपके नौ हैं, तो नौ रस। अगर यहाँ पर भरत मुनि होता तो भरत मुनि ने आठ ही रस माने हैं, उन्होंने शांत को रस नहीं माना है, इसे आप याद रखिएगा। जबकि यहाँ पर दसवां रस जो है वो वात्सल्य रस के रूप में रहेगा, ठीक है, इसको भी आप याद रखना चाहें तो रख सकते हैं। हालांकि इसके अलावा ये रसों की संख्या जो है तेरह चौदह से भी ऊपर मानी जाती है, लेकिन सर्वमान्य मतानुसार अभी रसों की संख्या जो है वो नौ रस ही रहेगी, ठीक है, याद रखिएगा इसको देखना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर भारतेंदु द्वारा संपादित पत्रिका नहीं है, तो भारतेंदु के द्वारा जो संपादित पत्रिका नहीं है यह है विकल्प नंबर ए, आनंद कादम्बिनी। आनंद कादम्बिनी के जो संपादक रहे हैं देखना वो कौन थे, ये थे आपके बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। प्रेमघन जो है ये भारतेंदु के सबसे बड़े समर्थक माने जाते हैं, ठीक है, इसे याद रखिएगा। द्वितीय भारतेंदु किसे कहा जाता है ये आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, ठीक है। तो तीन पत्रिका रही भारतेंदु हरिश्चंद्र की, देखना कवि वचन सुधा, हरिश्चंद्र चंद्रिका और बाला बोधिनी। यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि हरिश्चंद्र चंद्रिका को हरिश्चंद्र मैगजीन के नाम से भी जाना जाता है और बाला बोधिनी जो है ये बच्चों और महिलाओं के लिए इसने की थी, ठीक है। नेक्स्ट आता है प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना भारतवर्ष में किस वर्ष हुई थी? तो ये हुई थी आपकी 1936 में, और 1936वां जो वर्ष है ये प्रेमचंद जी के जीवन का अंतिम वर्ष भी रहा, ठीक है। 1936 में ही इनकी मृत्यु भी हुई थी, तो इसको भी आप याद रखें। साथ ही साथ अगर आपको ये भी पूछा जा सकता है कि प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे, वो प्रेमचंद ही रहे हैं, ठीक है। और कहाँ पर हुआ था इसका प्रथम अधिवेशन? तो ये हुआ था लखनऊ में, ठीक है, इसे भी याद रखिएगा, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे देखते हैं हम, उद्धव शतक किसकी रचना है? तो उद्धव शतक जो रचना के जो रचनाकार हैं ये हैं जगन्नाथ दास रत्नाकर, और ये जो रचना है उद्धव शतक ये भ्रमर गीत परंपरा की प्रमुख रचना मानी जाती है, इसे भी आप याद रख सकते हैं, मोस्ट है ये, है ना। चलिए आगे देखते हैं हम, इसके बाद अगला प्रश्न कौन सा आता है, भाषा की सबसे छोटी इकाई सार्थकता के आधार पर क्या है? तो भाषा की सबसे छोटी इकाई, अगर यहां तक ही प्रश्न पढ़ें तो आप जल्दबाजी में कर देंगे इसका अर्थ, इसका उत्तर वर्ण या ध्वनि, दोनों बात एक ही है, ठीक है। लेकिन यहां पर आगे लिखा गया है सार्थकता के आधार पर, तो सार्थक क्या होता है कि आपका शब्द, तो शब्द से हमें पूरा अर्थ मिल जाता है ना। तो यहां पर सार्थकता की दृष्टि से क्या हो जाएगा कि सबसे छोटी इकाई जो होगी वो होगा आपका शब्द। अगर पूर्ण सार्थक इकाई होगा तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका वाक्य। इसको भी याद रखना है, देखना, ये भी मोस्ट प्रश्न है। जूठन के लेखक कौन है? जूठन ये है आपकी दलित आत्मकथा। तो दलित आत्मकथा जो जूठन शीर्षक से लिखी थी, ये लिखी थी मोह, जो आपका ओम प्रकाश वाल्मीकि हैं इन्होंने। जबकि आपका मोहनदास नैमिष राय थे, इन्होंने अपना अपने अपने पिंजरे नाम से अपनी आत्मकथा लिखी थी। सुशीला टाकभौरे ने लिखा शिकंजे का दर्द, ठीक है। और डॉक्टर धर्मवीर, ये देखना डॉक्टर धर्मवीर है, धर्मवीर भारती नहीं है। जो डॉक्टर धर्मवीर है ये दलित लेखक रहे हैं, इन्होंने लिखी थी मेरी पत्नी और भेड़िया, ये भी मोस्ट है, देखना याद रखिएगा इसको, ठीक है। चलिए, चीफ की दावत कहानी के लेखक कौन है? नाइन्टी फोर्थ जो क्वेश्चन है देखिए, इसका आंसर हो जाएगा भीष्म साहनी। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो आज की आधुनिकता को चित्रित करने वाली कहानी इनकी मानी जाती है, चीफ की दावत, ठीक है। तो इसे भी याद रखना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देश विभाजन पर आधारित उपन्यास कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर जो घरौंदा उपन्यास है ये रांगेय राघव का उपन्यास है, जो देश विभाजन पर आधारित नहीं है, बल्कि ये विश्वविद्यालय परिसर पर आधारित हिंदी में पहला उपन्यास माना गया है, जो विश्वविद्यालय कैंपस है उस पर आधारित, ठीक है। झूठा सच यशपाल की रचना है, कितने पाकिस्तान ये कमलेश्वर की रचना है और तमस भीष्म साहनी की रचना मानी गई है।
इनमें से हवा का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? हवा का जो पर्याय नहीं है वो है आपका अनल। अनल का मतलब हुआ यहाँ पर अग्नि या आग। नेक्स्ट आता है अपभाषा का अर्थ क्या है? अपभाषा से आपको सिंपली याद रख लेना, देखिए इसका मतलब है आपका जो विकृत भाषा है वो कहलाती है अपभाषा, जबकि टकसाली, परिनिष्ठित, ये दोनों शुद्ध भाषा को कहा जाता है ये नाम, ठीक है। नेक्स्ट आता है अन्न जल में कौन सा समास है? तो अन्न और जल, और लग गया बीच में तो ये हो जाएगा आपका द्वंद्व समास। समास से भी आपको प्रश्न जरूर बनते हैं देखना, इसलिए समास को भी पढ़ के थोड़ा सा आपने जरूर जाना है। इसके अलावा यहाँ पर प्रश्न आता है निम्न में से कौन सा शब्द जो है वो तत्सम है? तो तत्सम जो शब्द रहेगा देखना ये रहेगा आपका परीक्षा। परीक्षा का जो तद्भव रूप हो जाता है वो होता है परख, याद रखिएगा इसको। परीक्षा जो है ऐसे ही लिखा जाता है, कई बार र में छोटी की मात्रा दे दी जाती है और आपको शुद्ध वर्तनी के लिए ये कहा जाता है, तो आप इसको बिल्कुल ठीक कीजिएगा, ठीक है, याद रख लेना है देखना ये। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। आज का आखिरी प्रश्न हमारा ये, इसमें लिखा गया है कि शब्द के द्वारा होने वाली प्रतीति को क्या कहा जाता है? तो शब्दों के द्वारा जो हमें अर्थ ही मालूम होता है, इसलिए इसका विकल्प नंबर ए जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा कि शब्दों के द्वारा होने वाली प्रतीति क्या कहलाती है, अर्थ कहलाता है। तो ये थे आज के हंड्रेड क्वेश्चन। I hope कि आप सब लोगों ने इन सौ प्रश्नों से बहुत कुछ सीखा होगा और मैंने कोशिश ये की है कि लगभग और भी आपसे आपके पास इन सौ प्रश्नों से प्रश्न बन जाएं। तो अगर आप इनको सही तरीके से देखते हैं, इसी लेवल की तैयारियां करते हैं, तो मैं समझता हूं एलटी टेट जो है इससे ज़्यादा मुश्किल आपको और नहीं पूछा जाता। तो इन्हीं चीज़ों को आपने फोकस करना है, इसी के आधार पर आपको प्रश्न पूछे जाएंगे। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम ऐसा कंटेंट लाते रहते हैं। शुक्रिया, जय हिंद।